Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो को आप यूटिलाइज कर सकते हैं Green Olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर मैं आपके साथ क्वेश्चंस डिस्कस करने वाला हूं ताकि आप Green Olympiad के लिए एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकें। चलिए क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और मुझे भी बताइए आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे टाइगर के बारे में पूछा जा रहा है और क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि tiger are known as umbrella species because. जो टाइगर्स होते हैं इसे अम्ब्रेला स्पीसीज क्यों बोला जाता है, इसके पीछे का कारण आपको यहाँ चार ऑप्शंस में दे रखा है। आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए में बोला जा रहा है they do not like water, ये पानी को पसंद नहीं करते, इस वजह से इन्हें अम्ब्रेला स्पीसीज बोला जाता है। सेकंड ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है by saving them the other creature in their habitat are automatically saved, यानी कि जब आप टाइगर को सेव करते हैं तो उसके हैबिटेट में बाकी जो क्रिएचर्स हैं ये सब अपने आप ही ऑटोमेटिकली सेव हो जाते हैं, इस वजह से इसे अम्ब्रेला स्पीसीज बोला जाता है। थर्ड ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है they live under the forest umbrella, कि फॉरेस्ट अम्ब्रेला में ये लोग रहते हैं, इस वजह से इन्हें अम्ब्रेला स्पीसीज बोला जाता है। और फोर्थ ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि नन ऑफ द अबव, यानी कि इससे पहले जो आपको तीन ऑप्शंस दे रखे थे ए बी सी, ये तीनों ऑप्शन गलत आप कह सकते हैं, इसलिए आप चूज कर सकते हैं फोर्थ ऑप्शन डी, जिसमें नन ऑफ द अबव आपको आंसर दे रखा है। आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। देखिए इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो इसमें बी ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है, यानी टाइगर को आपने सुना होगा कि हमारी कंट्री में टाइगर को सेव करने के लिए कई तरह के प्रोग्राम भी लॉन्च किए गए। इसके पीछे का रीजन ये है कि जब हम टाइगर को सेव करते हैं या इसका कोई प्रोग्राम लॉन्च करते हैं तो इसके साथ साथ जो बाकी जो एनिमल्स होते हैं वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाते हैं। वो इस, ऐसा इसलिए होता है कि टाइगर क्या करता है, एक बैलेंस बना के रखता है, कोई भी एनिमल ज्यादा नहीं हो पाता और कोई भी कम नहीं रहता। एक अच्छा बैलेंस बनाने के लिए हमें टाइगर को सेव करना पड़ता है, जिससे कि कह सकते हो इन्वायरमेंट के अंदर जितने भी स्पीसीज है वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली आप कह सकते हो सेव हो जाते हैं। तो इस तरह से आप बी ऑप्शन को चूज कर सकते हो अपने आंसर के लिए। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है which of the following category of plant grow on their other plants and derive moisture and nutrients from them. अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि आपको इस तरह के प्लांट की कैटेगरी को आइडेंटिफाई करना है जो कि जब ग्रो करते हैं, जैसे बाकी प्लांट्स ग्रो करते हैं और जो मॉइस्चर वगैरह ये ड्राइव करते हैं या फिर कह सकते हो कि न्यूट्रिएंट्स लेते हैं किसी और से लेते हैं। ठीक है, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं कि आपको आइडेंटिफाई करना है किस प्लांट की आप बात की जा रही है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि ये जो प्लांट है इसे हम सेप्रो, सेप्रोफाइट्स बोल सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि इसे हम कैक्टस बोल सकते हैं और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इसे हम एपीफाइट्स बोल सकते हैं और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे पैरासाइट्स बोल सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग ये चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। देखिए इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यह जो सी ऑप्शन आपको दे रखा है एपीफाइट्स, ये इसका करेक्ट आंसर है। यानी कि ये जो यहाँ पे जो जिस प्लांट्स के बारे में बातचीत की जा रही थी वो एपीफाइट्स है। तो आप लोग यहाँ पे अपने आंसर को सी को चूज कर सकते हैं अपने आंसर के लिए।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपसे ग्रीन हाउस के बारे में पूछा जा रहा है कि आप लोगों ने बहुत बार सुना भी होगा ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो क्वेश्चन ये है आपके लिए कि green house effect was first predicted in 1896 by dash. अब डैश की जगह आप समझ लीजिए कि उस पर्सन का नाम बताना है आपको जिसने 1896 में ग्रीन हाउस इफेक्ट को फर्स्ट टाइम प्रिडिक्ट किया था। वो पर्सन कौन है उसको आप आइडेंटिफाई करेंगे अपने आंसर में। चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इन चारों में से आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि ये जो पर्सन है जिन्होंने फर्स्ट टाइम इसे प्रिडिक्ट किया था उनका नाम है Williams Nordhaus. Second option B में आपको बोला जा रहा है इसे हम सेवन इकीसॉन कह सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट टाइम इसे प्रिडिक्ट किया था। और थर्ड ऑप्शन सी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि सवांते एरिहेनस ने, ने फर्स्ट टाइम इसे प्रिडिक्ट किया था। और फोर्थ ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि ब्रियान विल्सन ने जो है इन्होंने ये प्रिडिक्ट किया था। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये बताना है। यानी कि ग्रीन हाउस को सबसे पहले किसने प्रिडिक्ट किया था, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि ग्रीन हाउस इफेक्ट से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपकी Green Olympiad में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। और जैसे ये क्वेश्चन है कि फर्स्ट टाइम किसने किया था, ये तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अब अटेम्प्ट करिए क्वेश्चन को। तो इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपको सी ऑप्शन दे रखा है कि सवांते अरिहनस, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी आप सी पे टिक लगा सकते हो कि इन्होंने फर्स्ट टाइम 1896, यानी आपसे काफी साल पहले इन्होंने प्रिडिक्ट कर दिया था कि ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है और किस तरह से ये हमें फायदा और ये नुकसान करते हैं, ये सारी बातें इन्होंने पहले से ही बता दी थी। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ सी हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारी जो अर्थ है, प्लानिट अर्थ है, इसके बारे में क्वेश्चन है कि सबसे थिनेस्ट लेयर कौन सी है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, the thinnest layer of the earth is the dash. अभी देखो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो लेयर्स है हमारे अर्थ प्लानिट के, उसके आपको चार ऑप्शंस में दे रखे हैं। आपको चूज करना है सबसे पतला लेयर कौन सा है ये आपको बताना है। जैसे फर्स्ट ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है जो मेंटल है ये हमारा सबसे थिनेस्ट लेयर है। सेकंड आपको बोला जा रहा है कि जो आउटर कोर लेयर जो है ये सबसे थिनर लेयर है। और सी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है जो क्रस्ट है ये थिनेस्ट लेयर है। और लास्ट ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि इनर कोर जो है ये सबसे थिनेस्ट लेयर है। तो थिनेस्ट लेयर क्या है वो आपको बताना है। जैसे देखिए स्ट्रक्चर ये होता है, जैसे आपका ये जो मान लीजिए ये सरफेस है, उसके बाद धीरे धीरे नीचे नीचे ऐसे अलग अलग लेयर्स बने जाते हैं। तो सबसे थिनेस्ट कौन सा है ये बताना है। तो सबसे ऊपर वाला जो लेयर होता है, ठीक है, यानी कि जो ऊपर वाला लेयर है यानी क्रस्ट जो है, ये जो ऑप्शन सी में आपको दे रखा है ये सबसे थिनेस्ट लेयर है। तो यहाँ पे आप करेक्ट आंसर चूज कर सकते हैं अपने आंसर देने के लिए इस क्वेश्चन में सी ऑप्शन को। ठीक है, तो क्रस्ट हमारी प्लानिट के अंदर जो भी स्ट्रक्चर अगर हम बात करें इसके डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स की, तो उसमें क्रस्ट सबसे थिनेस्ट लेयर है। ठीक है, तो जो हमारा करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है which of the following term is not applicable for plants. Plants से रिलेटेड आपको डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स आपको दे रखे हैं, आपको आइडेंटिफाई करना है इनमें से कौन सा टर्म ऐसा है जो प्लांट से रिलेटेड नहीं है। देखिए कई बार क्वेश्चन में क्या होता है, रिलेटेड भी पूछेगा और कई बार आपसे ये पूछेगा not related. तो जब भी क्वेश्चन में not word आए ना तो इसे बॉक्स बना लो, कुछ ध्यान रख लो कि भी क्वेश्चन गलत ना हो ताकि आपका कई बार आता हुआ आंसर आप ध्यान नहीं देते, सिर्फ एक वर्ड नॉट बोला है और कई बार बिना नॉट के होगा तो फिर यहाँ गलती हो जाएगी। जो प्लांट से रिलेटेड नहीं है वो आपको बताना है। तो जैसे ये बोला गया कि जो इसके प्लांट से रिलेटेड अप्लीकेबल नहीं है उसको आपको चूज कर लेना है। फर्स्ट ऑप्शन में ए में आपको बोला जा रहा है ऑटोट्रॉप्स, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि प्रोड्यूसर्स, ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है हार्बिवोरस और डी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है फ्लोरा। तो इन चारों में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। देखिए प्लांट से रिलेटेड अगर हम बात करें कौन सा टर्म अप्लीकेबल नहीं है, तो जो यहाँ पे ऑप्शन सी आपको दे रखा है कि हार्बिवोरस, ये इसका करेक्ट आंसर है जो कि प्लांट से रिलेटेड अप्लीकेबल नहीं होगा। तो यहाँ आप अपने आंसर को चूज कर सकते हैं सी ऑप्शन को। ठीक है, तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही करे हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूं। ठीक है, इसके अलावा आप लोग Green Olympiad से रिलेटेड एक प्लेलिस्ट भी मैंने क्रिएट कर रखी है, उस पर जाकर के आप Green Olympiad की सारी वीडियो देख करके अच्छे से Green Olympiad exam की प्रिपरेशन कर सकते हैं। एक मैंने, अ, कंपाइलेशन भी बना रखी है, थोड़ी सी बड़ी वीडियो है जहां एक ही जगह आपको सारी जो जितने भी क्वेश्चन हैं वो एक वीडियो में आपको मिल जाएगा। इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ठीक है, तो channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ मेरा ये चैनल जो कि मेरे नाम से है MrKrishnaShah, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन आपके पास रिसीव हो सके। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट हैं तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, ताकि केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हो आपको अपडेट सारी मिलती रहे। ठीक है, आप लोग अगर मुझसे WhatsApp पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो मैंने WhatsApp का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप मुझे वहां पे भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो thanks for watching, bye bye.